जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study job today में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं जयपुर सीकर टोंक जिले के अभ्यर्थियों के लिए सेना भर्ती रैली का आयोजन 11 जुलाई 2021 से 2 अगस्त 2021 तक अजमेर में किया जा रहा है। इस सेना भर्ती रैली के लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, किस किस ट्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, फिजिकल क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को स्किप किए बिना शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि सेना भर्ती रैली, सेना भर्ती रिजल्ट और रिलेशंस सेंटर्स भर्ती से संबंधित कोई भी लेटेस्ट अपडेट आए तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से सही एवं सटीक इन्फॉर्मेशन मिल सके। यह वीडियो उन लाखों स्टूडेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है जो काफ़ी समय से सेना भर्ती रैली की तैयारी कर रहे हैं। आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको भारतीय सेना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाते हैं। Indian army army recruitment office RO headquarter Jaipur, army recruitment rally at Ajmer Rajasthan from 11 जुलाई 2021 से लेकर 2 अगस्त 2021 तक आयोजित की जा रही। Online registration is mandatory and will be open from 14 मई 2021 से लेकर 27 जून 2021 तक भारतीय सेना की ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन किस किस ट्रेड के लिए किया जा सकेगा? ऑनलाइन आवेदन soldier clerk, SKT, soldier nursing assistant, NA veterinary and सिपाही फार्मा ट्रेड के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। कौन-कौन से जिलों के अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे? जिलों की बात कर लें तो जयपुर, सीकर एवं टोंक जिलों के अभ्यर्थी soldier clerk, SKT, nursing assistant, veterinary, सिपाही फार्मा पद के लिए आवेदन कर सकेंगे। Soldier GD, soldier tradesman, soldier technical के लिए आवेदन नहीं कर सकेंगे। एक इम्पोर्टेंट लाइंस इसमें दी हुई है। Any candidate who fails to submit this application will not be allowed to participate in the rally. जो कैंडिडेट ऑनलाइन आवेदन को सबमिट करने में फेल होता है उसे रैली में शामिल नहीं होने दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर लिखा हुआ है the date and venue are tentative and might be changed. सेना भर्ती रैली का स्थान और डेट टेंटेटिव है, इसको चेंज भी किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं trade wise physical criteria, education qualification क्या रहने वाला है। सबसे पहले हम बात करते हैं soldier clerk, store keeper technical के लिए। Soldier clerk, store keeper technical के लिए एज साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष रहने वाली है। अभ्यर्थी का जन्म एक अक्टूबर उन्नीस अठानवे से एक अप्रैल 2004 के बीच, हाइट एक सौ बासठ सेंटीमीटर, वजन अभ्यर्थी की हाइट एवं एज के अनुपात में होना अनिवार्य है, सीना सतहत्तर सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर का फुलाव आवश्यक है। Soldier clerk store keeper technical के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं कक्षा पास किसी भी स्ट्रीम से आर्ट, कॉमर्स एंड साइंस साठ परसेंट अंकों के साथ तथा प्रत्येक विषय में पचास परसेंट अंक होना अनिवार्य है। बारहवीं कक्षा में सब्जेक्ट की बात कर लें तो कौन-कौन से सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। बारहवीं कक्षा में इंग्लिश सब्जेक्ट अनिवार्य है, इसके साथ में तीन सब्जेक्ट और दिए हुए हैं, तीन सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। इसमें मैथ्स, अकाउंट्स, बुक कीपिंग बारहवीं कक्षा में इन तीन सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। आर्ट्स वाले स्टूडेंट की बात कर लेते हैं तो आर्ट्स वाले वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं जिनके बारहवीं कक्षा में मैथ सब्जेक्ट रहा हो। अगर मैथ सब्जेक्ट नहीं रहा है तो आर्ट्स वाले स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं हम soldier technical N A A M C N A veterinary पद के लिए तो आयु साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष, अभ्यर्थी का जन्म एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे से एक अप्रैल दो हज़ार चार के बीच, हाइट 170 सेंटीमीटर, वजन हाइट एवं एज के अनुपात में, सीना सतहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए, फुलाने पाँच सेंटीमीटर का फुलाव इसके साथ में अनिवार्य है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं कक्षा पास पचास परसेंट अंकों के साथ तथा प्रत्येक विषय में चालीस परसेंट अंक होना अनिवार्य है। सब्जेक्ट की बात करें तो बारहवीं साइंस के साथ होना अनिवार्य है। साइंस में भी physics, chemistry, biology and English बारहवीं कक्षा में सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। नेक्स्ट बात करते हैं हम डी फार्मेसी, सिपाही डी फार्मा पोस्ट के लिए एज 19 वर्ष से 25 वर्ष। अभ्यर्थी की अभ्यर्थी का जन्म 1 अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे से 30 सितंबर 2002 के बीच, हाइट 170 सेंटीमीटर, वजन हाइट एवं एज के अनुपात में, सीना सतहत्तर सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर का फुलाव, एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं कक्षा पास, डी फार्मेसी का डिप्लोमा अनिवार्य है। डी फार्मेसी में पचपन परसेंट अंक होना अनिवार्य है। इस, इसके साथ में स्टेट फार्मेसी काउंसिल में रजिस्टर्ड होना भी अनिवार्य है डी फार्मेसी पोस्ट के लिए। Physical fitness test, physical fitness test की बात करें तो आपका 1.6 किलोमीटर रनिंग होने वाली है। ग्रुप फर्स्ट में रनिंग करेगा पाँच मिनट तीस सेकंड से पहले सिक्सटी मार्क्स दिए जाएंगे। ग्रुप सेकंड में फोर्टी एट मार्क्स दिए जाएंगे। पुलअप्स बीम निकलवाए जाएंगे आपसे। बीम की बात कर लेते हैं तो दस पुलअप के लिए चालीस मार्क, नौ के लिए तैंतीस, आठ के लिए सत्ताईस, सात के लिए इक्कीस, छः के लिए सोलह मार्क्स दिए जाएंगे। नौ फीट का गड्ढा कूदना होता है जो क्वालिफाई होता है। जिग जैग बैलेंस से गुजरना होता है वो भी क्वालिफाई होता है।
Soldier clerk, SKT, nursing assistant, D pharma, इन सभी ट्रेड्स के लिए फिजिकल केवल क्वालिफाई है। फिजिकल के जो मार्क हैं वो आपकी मेरिट में लगने वाले नहीं हैं। आपकी मेरिट केवल रिटर्न एग्जाम के आधार पर तैयार होगी। फिजिकल के मार्क्स आपकी मेरिट में नहीं लगने वाले हैं। फिजिकल पास करने वाले अभ्यर्थियों का मेडिकल होगा रैली साइट पर। मेडिकल होने के बाद अभ्यर्थियों को रिटर्न टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड दिया जाएगा, रैली साइट पर दिया जाएगा या फिर भारतीय सेना की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको स्थान समय के लिए सूचित कर दिया जाएगा। कोविड नाइन्टीन की एडवाइजरी की पालना कर, करनी है। रैली भर्ती में शामिल होने के लिए कोविड नाइन्टीन नेगेटिव रिपोर्ट अपने साथ लेके जानी है, जो कि बहत्तर घंटे पहले की होती है, लेकिन वो रैली के समय पता चलेगा कि कितने टाइम पहले की होनी अनिवार्य है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आपकी भर्ती 11 जुलाई 2021 से 2 अगस्त 2021 तक कायद विश्राम स्थली अजमेर राजस्थान में आयोजित की जाएगी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो डेट है वो है 14 मई 2021 से 27 जून 2021 तक भारतीय सेना की ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। एक बार फिर बता दूं मैं, जयपुर सीकर टोंक जिले के अभ्यर्थियों के लिए soldier clerk, SKT, soldier nursing assistant, NA veterinary and सिपाही फार्मा पद के लिए सेना भर्ती रैली का आयोजन 11 जुलाई 2021 से 2 अगस्त 2021 तक कायद विश्राम स्थली अजमेर राजस्थान में किया जा रहा है। भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट 14 मई 2021 से 27 जून 2021 तक है। भर्ती रैली में soldier GD, soldier tradesman, soldier technical के लिए अभ्यर्थी अप्लाई नहीं कर सकेगा। केवल clerk, store keeper, nursing assistant, सिपाही फार्मा पद के लिए ही आवेदन कर सकता है। वीडियो इतना ही रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों में बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको इन्फॉर्मेशन मिल सके, समय पर अप्लाई कर सकें। और आप हमारे YouTube channel पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लेना ताकि सेना भर्ती रैली से संबंधित समय-समय पर आने वाली हर अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से सही एवं सटीक इन्फॉर्मेशन मिल सके। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।